मूवी स्टार्ट होती है जहाँ पर हम दो कैरेक्टर्स को देखते हैं, जिनका नाम Sandy और Baiji है। ये दोनों एक बुक पढ़ रहे थे। उस बुक के अकॉर्डिंगली बहुत सालों पहले एक demon king था, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल था। कोई भी उसे हरा नहीं सकता था। वो चाहता था कि अर्थ और हेवन पे कब्जा कर ले। demon king जहाँ पर भी कदम रखता था, वहाँ पर हर चीज़ डैमेज हो जाती थी। अब इसी सब चीज़ को रोकने के लिए बुद्धा किंग ने अपनी Chi energy use की थी, जिसके बाद इसकी सारी पावर निकल कर यहाँ पर ही दफन हो गई। और अब वो अपनी पावर को रियल में यूज करना चाहता है ताकि वो अपनी असल फॉर्म में आके दोबारा से दुनिया पर काबू पा ले। पर जब तक दुनिया में Chi energy है, वो ऐसा नहीं कर सकता। इसके बाद Sandy और Baiji वो बुक रखते हैं और अपने master के पास जाते हैं, जो कि काफी दुखी थे। उनको बहुत ज्यादा भूख लग रही थी और वो इसीलिए Wukong का वेट कर रहे थे ताकि वो उनके लिए खाना लेकर आए। Wukong एक बहुत ही इम्पेशेंट monkey है। Wukong का तो मिजाज ही अलग है, वो कोई भी काम सीधे तरीके से नहीं करता। इसके बाद हम देखते हैं कि ये सब लोग मिलकर एक temple की तरफ जाते हैं, जो कि एक immortal इंसान का था। यहाँ पर दुनिया की वो काफी चीजें थी जो कि कहीं और पर नहीं मिलती। यहाँ पर temple के अंदर हम दो सर्वेंट्स को देखते हैं जो कि यहाँ temple का ख्याल रखते थे। अब वो सब लोग इन लोगों के लिए खाना लेने के लिए जाते हैं। Baiji छुप कर इन दोनों सर्वेंट्स की बात सुन लेता है, जो कि किसी फ्रूट ट्री के बारे में बात कर रहे थे, जो कि कुछ बहुत ही ज्यादा खास है। इसके बाद वो ये बात जाकर Wukong को बता देता है। अब ये दोनों अपने आप को चेंज करके उन दोनों सर्वेंट्स का पीछा करते हैं, जहाँ पर वो देखते हैं कि एक बहुत ही बड़ा सा tree है जिसके ऊपर बहुत मजे के फ्रूट लगे हैं और ये दोनों सर्वेंट्स अपने लिए वहीं से फ्रूट ले रहे हैं। अब वो दोनों सर्वेंट्स जब यहाँ से जाते हैं तो Wukong भी अपने लिए एक फ्रूट तोड़ता है, पर वो फ्रूट उसके हाथ से नीचे गिर जाता है और जमीन में डिमोनिक एनर्जी की वजह से अंदर चला जाता है। Wukong उसको वापस लेने के लिए जमीन में हाथ मारता है ताकि वो फ्रूट वापस निकल आए। जमीन के अंदर से वो छोटा सा डीमन निकलता है जो कि उनको बताता है इस tree की कहानी। वो बताता है कि कैसे हर दस हजार साल के बाद ये tree thirty fruits देता है और जो भी कोई एक फ्रूट खा ले उसकी जिंदगी forty seven thousand years आगे बढ़ जाती है। अब ये वाली बात सुनने के बाद Wukong यहाँ से तीन फ्रूट लेकर चला जाता है, जिसके बाद जब वो वापस पहुँचता है तो अपने और अपने दोस्तों में उनको डिस्ट्रीब्यूट कर लेता है। ये बात यहाँ के दो सर्वेंट्स को भी पता चल जाती है, जिसके बाद वो फौरन वापस जाते हैं उस tree पर। देखने में पता चलता है कि यहाँ पर तो सच में फ्रूट खाली है और ये तो चुराया था Wukong ने, जिसके बाद वो फौरन वापस जाते हैं और उन पे इल्जाम लगाते हैं कि कैसे उसने यहाँ के tree का फ्रूट चुराया है। अब ये बात सुनकर Wukong को बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि इन लोगों ने तो उनके master को भी चोर कह दिया था और यहाँ पर लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। Wukong को इतना ज्यादा गुस्सा आता है कि वो वापस उस tree पर जाता है और उसको डिस्ट्रॉय करने लगता है, अब ये बात यहाँ के इमॉर्टल तक भी पहुँच जाती है, जो कि अपने आदमियों को लेकर यहाँ पर पहुँचता है उसे रोकने के लिए। ये इमॉर्टल यहाँ पर Wukong के अराउंड एक सर्कल बनाता है, जो कि जादू का था, ताकि वो उससे बाहर ना निकल सके। Wukong के मास्टर उस इमॉर्टल से माफी भी मांगते हैं, बट इस बात से तो Wukong को और ज्यादा गुस्सा आ गया था। अब यहाँ पर इमॉर्टल और Wukong के बीच में लड़ाई हो रही थी और इस सब लड़ाई के बीच में हमें पता चलता है कि demon king अब आजाद हो गया है। Demon किंग जैसे ही आजाद होता है वो Wukong के मास्टर को लेकर वहाँ से गायब हो जाता है। ये बात देखकर तो इमॉर्टल भी बहुत गुस्सा करता है Wukong पे और बताता है कि जिस ट्री को तुमने तबाह किया उसमें she energy थी और उसी एनर्जी की वजह से वो demon किंग यहाँ पर कैद हुआ हुआ था, पर तुमने उस ट्री को डिस्ट्रॉय कर दिया और अब ऐसे ही demon किंग आजाद हो गया है। इसके बाद वो Wukong को बताता है कि अगले थ्री डेज के अंदर वो अपनी असली फॉर्म में आ जाएगा, जिसके बाद वो पूरी दुनिया में तबाही मचा देगा और तुम्हारे मास्टर को भी मार देगा। इसके बाद अब ये सारे लोग निकल पड़ते हैं Wukong के मास्टर को ढूंढने के लिए। ये सब लोग जब निकल रहे थे ढूंढने के लिए तो हम देखते हैं कि कैसे एक स्मोक एनर्जी Sandy के बैग में छुप जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं demon किंग को, जो जहाँ से भी गुजर रहा था वहाँ पे उसके चक्कर में जो भी आता था वो उसकी पावर की वजह से एक डीमन में चेंज हो रहा था। इसके बाद demon किंग एक बहुत ही बड़े से माउंटेन के टॉप पर पहुंच जाता है, जहाँ पर वो अपनी डीमन आर्मी को कहता है कि मास्टर का ख्याल रखे, क्योंकि नेक्स्ट थ्री डेज के अंदर वो अपनी रियल फॉर्म में आएगा और उसे कंप्लीट करने के लिए उसे मास्टर के सोल की जरूरत पड़ेगी, इसलिए मास्टर का ठीक रहना उसके फायदे की बात थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Wukong, Baiji और Sandy निकले हैं मास्टर को ढूंढने के लिए और वो छोटी सी एनर्जी भी इनके साथ है। थोड़ी देर के बाद इनको पता चलता है कि वो कुछ और नहीं बल्कि उस ट्री में से निकली she energy है और वो इनके साथ इसीलिए है ताकि दोबारा से demon किंग को हरा सके। पर Wukong को तो इस बात पे यकीन नहीं था, उसे लग रहा था कि शायद ये ट्री की सोल है जिसकी वजह से वो उसे साथ नहीं लेकर आना चाहता था। यहाँ पर हम देखते हैं कि वो devil जो छोटा सा पहले भी ट्री से निकला था यहाँ पर फिर से भाग रहा है। Wukong उसे पकड़ता है और उससे पूछता है कि बताओ demon किंग कहाँ रहता है, जिसके बाद वो उसे बताता है उसी माउंटेन का एड्रेस। वो छोटा सा devil इनको बताता है कि कैसे सिर्फ she energy ही उसको हरा सकती है, जिसके बाद Wukong उस छोटी सी she energy को अपने साथ ले जाता है और ये लोग उस रास्ते पर निकल पड़ते हैं। हम देखते हैं कि साथ ही demon किंग को भी ये सारी बात अपनी मेंटल एनर्जी से पता चल रही है। ये सारी बात सुनने के बाद demon किंग भेजता है अपनी डीमन आर्मी को इनको पकड़ने के लिए, क्योंकि वो चाहता था कि she energy को खत्म कर दिया जाए, वरना वो तीन दिनों के बाद अपनी असल फॉर्म में आ नहीं सकेगा। Wukong, Baiji और Sandy पहुंचते हैं एक सिटी में खाना खाने के लिए। वहाँ पर सारे लोग इनको देखकर बहुत ज्यादा डर रहे थे। इतने में ही यहाँ पर वो डीमन आर्मी भी पहुँच जाती है, जिसके बाद इनकी लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। Wukong इनसे बहुत ही अच्छे तरीके से लड़ता है, जिसके बाद ये लोग यहाँ से भाग जाते हैं। पर हम देखते हैं कि काफी डिमोनिक एनर्जी वहाँ के लोगों में भी आ चुकी है और ये सारी चीज देखकर she energy बहुत उदास हो जाती है, क्योंकि ये सब कुछ बहुत सालों के बाद हो रहा था, क्योंकि आखिरकार इतने सालों के बाद वो डीमन किंग आजाद हुआ था। ये शी एनर्जी अपनी पावर से वहाँ के सारे लोगों को ठीक कर देती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डीमन आर्मी का जो हेड था, जब वापस जाकर बताता है कि ये लोग हार गए तो डीमन किंग तो उसका सर ही काट देता है। इसके बाद वो एक ब्लैक स्मोक को पीछे भेजता है Wukong के, ताकि इस बार Wukong को हरा दिया जाए। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि Wukong, Baiji और Sandy अब भी मास्टर की खोज में आगे निकल रहे हैं। अब ये लोग एक टेम्पल तक पहुंचते हैं जहाँ पर Baiji वहाँ का बासी खाना देखकर भूख की वजह से उसे खाने लगता है। यहाँ पर Wukong को पता चलता है एक नई बात, जिसके बाद वो Sandy से कहता है कि तुम मेरे साथ चलो। साथ ही हम देखते हैं कि थोड़ी ही देर में वो ब्लैक स्मोक यहाँ तक पहुँच गया है। टेम्पल का सारा एनवायरनमेंट ही चेंज हो गया था। इसके बाद वो यहाँ के एक स्टैचू गॉड के अंदर चला जाता है, जिसके बाद वो जिंदा हो जाता है और Wukong से कहता है कि शी एनर्जी मुझे दे दो। Wukong को ये सब सुनकर गुस्सा आता है, जिसके बाद यहाँ पर Sandy और Baiji भी पहुँच जाते हैं और इनमें लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। उस स्टैचू के साथ एक छोटा सा ड्रैगन भी था जो कि इन पे हमला कर देता है, बट Wukong अपने स्कैल्प के हेयर की मदद से उसको मार देता है। इसके बाद वो ब्लैक स्मोक निकलता है उस स्टैचू में से और शी एनर्जी पर अटैक करता है। यहाँ पर शी एनर्जी बहुत इजीली उसे हरा देती है और ये सारा कुछ देखकर Wukong भी बहुत ही ज्यादा हैरान रह जाता है। ब्लैक स्मोक के जाते साथ ही वो स्टैचू नॉर्मल हो जाता है और जब अपने टेम्पल का हाल देखता है तो बहुत ही ज्यादा उदास होता है। Wukong उससे पूछता है कि मुझे बताओ कि वो डीमन किंग कहाँ रहता है। इसके बाद वो स्टैचू एक माउंटेन टॉप के ऊपर इशारा करता है और बताता है कि डीमन किंग वहीं पर छुपा हुआ है अपनी आर्मी के साथ। पर वो स्टैचू बताता है कि तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं क्योंकि शी एनर्जी तुम्हारे साथ है। इसके बाद Wukong उसके पेट ड्रैगन में जान दोबारा से डाल देता है और यहाँ से वो स्टैचू चला जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं माउंटेन टॉप पर जहाँ पर बाकी सारे इविल गॉड्स भी पहुँच चुके हैं और यहाँ पर तो डीमन किंग को भी तीन दिन पूरे हो चुके थे। वो अपनी रियल फॉर्म में आ चुका था। बाकी सब उसको बहुत ही ज्यादा कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे थे क्योंकि अब वो पूरी दुनिया पर काबू पाने वाला था। Wukong, Baiji और Sandy एक जगह पर रुककर आराम करने लगते हैं। वो वेट करते हैं कि शी एनर्जी सो जाए, पर शी एनर्जी का सोने का कोई प्लान नहीं था। वो बार बार Wukong से कोई ना कोई सवाल करता था, जिससे पहले वो पूछता है कि तुम्हारा नाम किसने रखा। Wukong उसे बताता है कि मेरे मास्टर ने मेरा नाम रखा था। इसके बाद वो फिर से कोई सवाल करता है, पर Wukong उसे थोड़ा डांटता है और सोने के लिए बोल देता है, जिसके बाद शी एनर्जी सो जाती है। यहाँ पर Wukong उसके अराउंड एक सर्कल बनाता है प्रोटेक्शन का, जिसके बाद वो Baiji और Sandy के साथ मिलकर जाता है माउंटेन टॉप पर। अब देखते ही देखते ये लोग माउंटेन टॉप तक पहुंच जाते हैं जहाँ पर डीमन किंग की आर्मी इनका वेट कर रही थी। यहाँ पर Baiji Wukong से कहता है कि तुमने उस ट्री को अकेले डिस्ट्रॉय किया था, बट उसका फ्रूट तो हम तीनों ने खाया है, इसलिए अब लड़ने में हम तुम्हारा साथ देंगे और तुम्हें अकेला नहीं छोड़ेंगे। ये तीनों मिलकर मास्टर को छुड़ाना चाहते थे। यहाँ पर अब एक बहुत अमेजिंग फाइट स्टार्ट होती है जहाँ पर हम देखते हैं कि डीमन किंग के बहुत सारे लोग हैं और एक तरफ सिर्फ ये तीन हैं। इनकी बहुत अमेजिंग फाइट चल रही थी, जहाँ पर हम देखते हैं कि बाजी को हर तरफ से लोगों ने घेर लिया है। यहाँ पर सबको लगता है कि वो शायद डरने वाला है, पर अचानक से बाजी खुद को ट्रांसफॉर्म कर लेता है। उसकी ये नई फॉर्म बहुत ही ज्यादा बड़ी थी, जिसके बाद वो अपने पाँव से ही बाकी सारे डीमंस को कुचल रहा था। दूसरी तरफ हम Sandy को भी देखते हैं जो कि बहुत बहादुरी से लोगों का मुकाबला कर रहा था। यहाँ पर फायर मॉन्स्टर यहाँ पर पहुँच जाता है और इससे पहले कि वो Sandy को कोई नुकसान पहुँचाता, Wukong आकर उसको हरा देता है। इसके साथ ही बहुत सारे डीमंस एक साथ इकट्ठे होने लगते हैं ताकि इनको मिलकर मार सके। यहाँ पर Wukong अपने दोबारा से स्कैल्प हेयर को यूज करता है और छोटे छोटे मंकीज क्रिएट करता है जो कि इन सबको मारने लगते हैं। अब डीमन किंग खुद भी मैदान में आ जाता है। यहाँ का तो एटमॉस्फेयर ही चेंज हो गया था क्योंकि हर तरफ से डीमन स्मोक निकल रहा था। यहाँ तक कि इस सब को देखकर वो सारे डीमंस भी भागने लगते हैं। हर चीज ऐसे लगती है जैसे हेल बन गई हो। सब डीमंस को पता था कि डीमन किंग तो किसी का भी साथ नहीं देगा, इसलिए वो भी डर कर भाग रहे थे। यहाँ पर डीमन किंग जब सामने आता है तो Wukong से कहता है कि she energy मुझे दे दो, बट Wukong कहाँ मानने वाला था। वो भी उसे कहता है कि मुझे मास्टर वापस कर दो। अब इन दोनों की लड़ाई बिल्कुल आमने सामने थी। यहाँ पर एक तरफ वो डीमन किंग था और दूसरी तरफ Wukong, Sandy और Baiji, बट वो सबसे ज्यादा पावरफुल था, इसलिए इन तीनों को बहुत आराम से मार रहा था। Wukong भी अपनी पावर तो शो कर रहा था, बट दूसरी तरफ डीमन किंग की पावर बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग थी। इन दोनों की पावर बहुत ज्यादा थी, इसलिए लड़ाई काफी देर तक चलती रहती है। बट आखिरकार डीमन किंग की बहुत ज्यादा पावर की वजह से Wukong बहुत जख्मी हो जाता है। इसके बाद वो डीमन किंग she energy की तरफ बढ़ने लगता है। जब Wukong देखता है कि वो she energy की तरफ बढ़ रहा है तो वो एक बार फिर से उस पर हमला करता है। इस बार तो डीमन किंग उसको बहुत बुरी तरीके से मारता है, जिसके बाद Wukong बहुत ही ज्यादा बुरी हाल में पहुंच जाता है। ये जब सब कुछ she energy देखती है तो वो बहुत ज्यादा दुखी होती है। वो उस प्रोटेक्टिव सर्कल से बाहर निकलना चाहती थी, बट Wukong उसे मना करता है कि तुमने उसी सर्कल में रहना है। यहाँ पर Baiji और Sandy भी मदद के लिए पहुंच जाते हैं, बट वो डीमन किंग उन्हें बहुत बेरहमी से मार देता है। इसके बाद दोबारा से वो चलता है आगे she energy की तरफ। हम देखते हैं कि वो एक प्रोटेक्टिव सर्कल के अंदर है। जब डीमन किंग ये देखता है तो वो अपने ब्लैक स्मोक पावर को यूज करता है ताकि किसी तरीके से इस शील्ड को तोड़ दे। यहाँ पर हम देखते हैं कि she energy उस प्रोटेक्टिव सर्कल के अंदर है और यहाँ पर Wukong भी उस सर्कल में आ जाता है, जो कि वो सारी पावर जो डीमन किंग यूज कर रहा था खुद पे ले लेता है। इस सब के बाद Wukong तो बहुत ही ज्यादा बुरे हाल में पहुंच चुका था। ये सब कुछ देखकर she energy बहुत दुखी होती है, यहाँ तक कि रोने लगती है। यहाँ पर डीमन किंग उसके मास्टर को भी लेकर आता है, जो कि अब कहता है कि मैं इसके सोल को यूज करूंगा। वो मास्टर के सोल को खुद में एब्जॉर्ब कर लेता है और मास्टर ऐसे ही मर जाते हैं। Wukong ये सब कुछ देख रहा था पर वो कुछ भी नहीं कर पाता।
इसके बाद हम देखते हैं कि दोबारा से डीमन किंग इस बार भी उसे यही कहता है कि शी एनर्जी मुझे दे दो, बट उसे मरना ज़्यादा पसंद था। जिसके बाद दोबारा से डीमन किंग Wukong को मार देता है। शी एनर्जी इसके बाद तो अब हमला कर देती है। डीमन किंग के ऊपर इतनी ज़्यादा पावर यूज हो रही थी, पर उसे फिर भी कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा था क्योंकि मास्टर का प्योर सोल उसके अंदर था। यहाँ पर वो अपनी सारी पावर यूज करके शी एनर्जी को भी खत्म कर देता है। इसके बाद हम देखते हैं कि शी एनर्जी चली जाती है Wukong में। इसके बाद हम देखते हैं कि Wukong का दिल फिर से ठीक हो गया है और वो फिर से जिंदा हो गया है। जिसके बाद वो डीमन किंग से कहता है कि शी एनर्जी से ज्यादा पावरफुल कुछ भी नहीं, क्योंकि वो ग्रेट बुद्धा की एनर्जी है। इसके बाद वो बहुत ही बुरे तरीके से डीमन किंग को हरा देता है। डीमन किंग तो मर चुका था, बट Wukong बहुत ज्यादा उदास था क्योंकि मास्टर मर चुके थे। अचानक से Wukong, Sandy और Baiji देखते हैं कि पीछे मास्टर हैं, वो कुछ मेडिटेट कर रहे थे। यहाँ पर हेवन से एक एंजल नीचे आती है जो कि कोशिश करती है कि दोबारा से उस ट्री को ठीक कर दे, बट वो नाकाम होती है। वो देखती है कि Wukong के हाथ में उस ट्री का एक पत्ता है जिसको वो यूज करके दोबारा से वो ट्री बना देती है और जैसे ही वो ट्री बनता है यहाँ पर ये मूवी एंड हो जाती है।